नमस्कार, स्वागत है आपका स्पेशल स्टोरी में। मैं हूं आपके साथ वक्ता। इन दिनों वक्फ बोर्ड काफी चर्चा में है। दिल्ली सरकार की एंटी करप्शन ब्रांच यानी कि एसीबी ने वक्फ बोर्ड से जुड़े घोटाले के आरोप में ओखला से आम आदमी पार्टी विधायक अमानतुल्लाह खान को गिरफ्तार कर लिया है। उधर Tamil Nadu के एक हिंदू बहुल गांव की करीब 90% जमीन को वक्फ की संपत्ति घोषित कर दिया गया है, जिसमें 1500 साल पुराना एक मंदिर भी है। सोचिए, दुनिया में इस्लाम के आने से पहले के मंदिर पर भी वक्फ ने अपनी मिल्कियत का दावा कर दिया। लेकिन यूपी सरकार ने जब से मदरसों के सर्वे के बाद वक्फ की संपत्ति के सर्वे का आदेश दिया है, तब से ये देश भर में चर्चा का मुद्दा बन गया है कि आखिर सरकारी संपत्ति वक्फ की कैसे हो गई और वक्फ को बढ़ावा देने का काम उस वक्त की सेकुलर कही जाने वाली सरकारों ने किया है, जिसमें कांग्रेस अव्वल नंबर पर है। लेकिन अब वक्फ पर मोदी का हथौड़ा चलने वाला है। सारी सरकारी संपत्तियों को जिसे कांग्रेस ने दान दे दिया था, वो वापस लेने का काम शुरू किया गया है। लेकिन बहुत विडंबना की बात है कि भारत को मजहबी तौर पर पहले ही दो भागों में बांटने के बाद उसका तीसरा खंड करने वाली कांग्रेस मानसिकता ने पाकिस्तान और बांग्लादेश का निर्माण होने दिया। इसके बाद भी इनका मन नहीं माना और देश की संपत्ति को थोक के भाव में एक समुदाय विशेष को दान करने का भी नया इतिहास रच डाला। मुसलमानों को किसी भी संपत्ति पर अपना वर्चस्व जमाने में कोई परेशानी न हो, इसीलिए उसको कानून लाकर संरक्षण भी दे दिया। और आज देखने लायक स्थिति है कि देश में वक्फ बोर्ड सभी सरकारी संपत्तियों से लेकर निजी संपत्तियों पर अपना दावा ठोक रहा है और उसके लिए ये अधिकार यूपीए शासन के जिले इलाही देकर गए हैं। तो यही नहीं, 2014 में सरकार जाते जाते भी पूरी दिल्ली वक्फ बोर्ड को बेचने पर तुली थी। यूपीए सरकार और इसके प्रमाण आज सामने आ रहे हैं, क्योंकि देश के कई कोनों से ये मामला सामने आ रहा है कि वक्फ बोर्ड ही सभी संपत्तियों का मालिक है और सब तो नौकर चाकर हैं। लेकिन योगी सरकार ने उस 33 साल पुराने फैसले को ही रद्द कर दिया और अब गाज वक्फ पर गिरने वाली है। वक्फ का ये मुद्दा तब उठा जब Tamil Nadu में हिंदू गांवों पर वक्फ ने दावा किया कि 2014 के आम चुनावों से ठीक पहले यूपीए सरकार ने वक्फ को दिल्ली में 123 मुख्य मुख्य संपत्तियां उपहार में दी थी। दरगाह साहिब, मुस्लिम कब्रिस्तान लोधी रोड और मिंटो ब्रिज कनॉट प्लेस वक्फ को उपहार में दी गई कुछ जगहों में से एक है। हाल ही में Tamil Nadu में वक्फ बोर्ड का एक संपत्ति पर कब्जा करने का चौंकाने वाला मामला सामने आया था। यहाँ हिंदू बहुसंख्यक आबादी वाले एक पूरे गांव को तमिलनाडु वक्फ बोर्ड ने वक्फ की संपत्ति घोषित कर दिया था। बोर्ड ने Tamil Nadu में त्रिची के पास तिरुचेंथुरई गांव को वक्फ संपत्ति घोषित किया था, जिसके बाद अब वहां लोग बेकाबू हो गए और सड़कों पर उतर आए। उनकी जमीन, उनके मकान पर यह मालिकाना हक वक्फ किस आधार पर जता रहा है, ये सवाल करने लगे। तब जाकर ये मामला सामने आया कि ज्यादातर देश में अपनी संपत्ति वक्फ ने बना ली है। इसके तुरंत बाद देश भर से ऐसी खबरें बाहर आने लगी कि कई जगहों पर वक्फ अपना मालिकाना हक जता रहा है, जो कि किसी और की संपत्ति थी, जिसका आज तक सभी प्रकार का टैक्स यही लोग भर रहे थे, जिनको आज ये कहकर अवैध ठहराया जा रहा है कि ये संपत्ति तो आधिकारिक रूप से वक्फ की है। अब इस खेल में नया मोड़ सामने आया है कि देश की राजधानी दिल्ली को भी यूपीए सरकार ने भेंट स्वरूप लिखित रूप से दान कर दिया था, जैसे वो सरकारी या सार्वजनिक संपत्ति न होकर उनकी बपौती थी। एक रिपोर्ट के अनुसार 2014 के आम चुनाव से कुछ दिन पहले यूपीए कैबिनेट में निर्णय लिया गया था और एक गुप्त नोट के माध्यम से अवगत कराया गया था कि 123 सरकारी संपत्ति अब वक्फ बोर्ड की हैं। ये संपत्तियां Connaught Place, Ashok road, Mathura road और अन्य वीवीआईपी एनक्लेव जैसे प्रमुख स्थानों में स्थित हैं। एक फोन कॉल पर दिल्ली वक्फ बोर्ड के पक्ष में 123 सरकारी संपत्तियों को उनके नाम कर दिया गया था। चैनल ने गुप्त चिट्ठी भी साझा की थी जो 5 मार्च 2014 की है और तत्कालीन अतिरिक्त सचिव जेपी प्रकाश द्वारा हस्ताक्षरित है। ये ऐसे ही नहीं हो गया था। इसी यूपीए सरकार ने इतनी शक्तियां वक्फ को प्रदान कर दी थी कि वक्फ का मन करे तो वो लाल किले को भी अपनी संपत्ति बताकर उसे हथिया सकता है और कर्तव्य पथ की भूमि को भी अपना बता अपने स्वामित्व की घोषणा कर सकता है। ये कांग्रेस की सरकार की ही देन थी जो सन उन्नीस सौ पचानवे में वक्फ अधिनियम उन्नीस सौ पचानवे एक कानून बनाकर इतना ताकतवर बनाया कि वो जिस जमीन पर दावा ठोक दे वो थोक के भाव उसकी हो जाती है। इस वक्फ कानून के अनुसार अन्य संपत्ति के मालिक को तब तक इसका भाव नहीं होता है कि वो संपत्ति जिसे वो सालों से अपनी बता रहा है असल में वो वक्फ की है। ये सब तो उस भले मानस को तब पता चलता है जब वो किसी सरकारी काम में लगता है या उस संपत्ति को बेचने निकलता है, और तब पता चलता है कि ये संपत्ति तो वक्फ की है। इसकी खरीद और बिक्री से जुड़ी सभी प्रक्रिया के लिए पहले वक्फ वाले चच्चा से एनओसी लेनी पड़ेगी, तभी कोई अन्य कार्रवाई आगे हो सकती है। अब कानून है तो निभाना तो पड़ेगा ही। यहाँ तो ये भी विडंबना है कि अब्बा नहीं मानेंगे ये भी नहीं कहा जा सकता, क्योंकि उसका भी स्वामित्व वक्फ वालों पर ही है। सच कहें तो यूपीए सरकार के ऐसे प्रपंचों पर यही लाइन सटीक बैठती है कि इनका हिसाब चुकाते चुकाते हम खाक हो जाएंगे। जिस दिल्ली में रैन बसेरों में कपकपाती ठंड में पैर रखने की जगह नहीं मिलती, जिस दिल्ली में आज भी ठिकाने की तलाश में लोग भटकते पाए जाते हैं, उस दिल्ली में गुलामी की जंजीरों में बंधी यूपीए सरकार ने 123 संपत्तियों को वक्फ के नाम कर दिया, वो भी 2014 के चुनाव से ठीक कुछ दिन पहले।
ऐसी पार्टियों और विचारधाराओं को शर्म आनी चाहिए कि वो कैसे देश की संपत्ति को वक्फ के नाम मुफ्त में खैरात के रूप में बांट सकती हैं। इन्हीं कर्मों का ये फल है कि 2014 के बाद से ऐसी मानसिकता वालों को जनता ने करारा जवाब देते हुए उस मुहाने पर खड़ा कर दिया है जहां वो विपक्ष तक का तमगा प्राप्त करने में असमर्थ हो चुके हैं। खुद की पहचान ही मिट्टी दिख रही है, क्योंकि गलत का साथ देते देते, तुष्टिकरण की राजनीति करते करते ऐसे मुहाने पर आ खड़ी हुई है कि अब सारी हदें पार हो गई हैं। और अब भारत के टुकड़े टुकड़े करके कांग्रेस भारत को जोड़ने का काम कर रही है। देश भर में भारत जोड़ो यात्रा निकाल रही है, जिसका अब कोई फायदा नहीं है। मुस्लिमों के मोह में, उनके वोट के मोह में कांग्रेस ने आधे देश को बेच दिया। लेकिन अब मोदी सरकार का डंडा चला है तो जितना भेंट दिया गया है वो सब का सब वापस लिया जाएगा, जिसके लिए योगी सरकार और मोदी सरकार तैयार हो चुकी है। सर्वे होगा और पूरा का पूरा सच सामने आ जाएगा। स्पेशल स्टोरी में फिलहाल इतना ही। बने रहिए Capital TV के साथ। नमस्कार।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूँ। मैं लोगों के बीच रहता हूँ, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूँ। पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूँ। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूँ। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV, Uttar Pradesh.